दोस्तों रिसेंटली अगर iPhone यूज़ करना स्टार्ट किया है और इसके अंदर आपको लेटेस्ट iOS update करना है तो कैसे करना है यही शॉर्ट में बताने वाला हूँ आज की वीडियो में। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधे बढ़ते हैं वीडियो की ओर। अब देखो, सबसे पहले आप कोई भी iPhone यूज़ कर रहे हो, फिजिकल होम बटन वाला iPhone हो या फिर फेस आईडी वाला iPhone हो, उसमें स्टेप्स जो है सेम है। सेटिंग्स ऑप्शन आपको ओपन करना है और आपको नीचे स्क्रॉल करना है, जनरल का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। यूजुअली जब भी कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आता है तो आपका जहाँ पे नाम आपको विजिबल होता है उसके नीचे ही आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो आपको यहाँ पे जनरल ऑप्शन में सर्च करना है। जनरल ऑप्शन में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट में लेटेस्ट iOS update जो भी आपके फ़ोन के लिए होगा वो विजिबल हो जाएगा। बट जो करंट iOS वर्जन आपको चेक करना होगा, अबाउट सेक्शन में जाइए और यहाँ पे iOS वर्जन जो है आप चेक कर सकते हो कि करंटली कौन सा। मेरे केस में जो है मेरे फ़ोन में आप देख सकते हो यहाँ पे 16.1.1 है। आपके फ़ोन में कुछ और अपडेट हो सकता है। सॉफ्टवेयर अपडेट पे आपको जाना है। सॉफ्टवेयर अपडेट में जाने के बाद जो भी लेटेस्ट iOS update होगा वो यहाँ पे विजिबल हो जाएगा। यहाँ पे iOS 16.1.2 का अपडेट मुझे आ चुका है। अब इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। डाउनलोड करना होगा सबसे पहले हमें ये पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर यानी कि ये पर्टिकुलर अपडेट हमें डाउनलोड करना है। डाउनलोड एंड इंस्टॉल का ऑप्शन हमें नीचे मिल जाएगा, क्लिक करना है। आपके फ़ोन का जो पासकोड आप यूज़ करते हो डिवाइस को अनलॉक करने के लिए वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। पासकोड एंटर करने के बाद थोड़ी देर वेट करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली डाउनलोड जो है वो स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे अपडेट रिक्वेस्टेड का ऑप्शन आ जाएगा, वेट करना है। नेक्स्ट आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे अपडेट जो है वहाँ पे प्रिपेयर हो रहा है। इस प्रोसेस में बहुत टाइम लग सकता है दोस्तों, तो आपको पेशेंस रखना है, आपको वेट करना होगा जब तक ये सारी चीज़ें कंप्लीट नहीं होती। दोस्तों लेटेस्ट अपडेट जो है यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है, डाउनलोडेड का ऑप्शन भी आ चुका है। अब करेंगे इस अपडेट को हम इंस्टॉल। यहाँ पे इंस्टॉल नाउ का ऑप्शन मिलेगा और मेक श्योर कि आपकी बैटरी अगर बहुत ज़्यादा कम है तो पावर सोर्स जो है आप कनेक्ट करके रखिए, यानी कि चार्जिंग केबल आप आपके फ़ोन से कनेक्ट करके रखिए, ये रिकमेंड किया जाता है हर बार। इंस्टॉल करने के लिए इंस्टॉल नाउ के ऊपर क्लिक कीजिएगा। वेरीफाइंग अपडेट का इस तरीके से पॉपअप आ जाएगा, वेट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो फ़ोन जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पे बंद हो चुका है, यानी कि अब जो है यहाँ पे अपडेट का जो इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। इस तरीके से एप्पल लोगो आपको सबसे पहले विजिबल हो जाएगा आपके फ़ोन के स्क्रीन के ऊपर। अब देखो इस प्रोसेस में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो आपको बस वेट करना है जब तक ये जो बार है यहाँ पे कंप्लीट नहीं हो जाता। दोस्तों अपडेट जो है यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हो यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट आ गया है। अब यहाँ पे फ़ोन को करते हैं सबसे पहले अनलॉक।
सेटिंग्स में जाएंगे और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे जाना है जनरल ऑप्शन में और यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट पे अगर आप क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो यहाँ पे latest iOS 16.1.2 iOS is up to date. अगर आपका लेटेस्ट iOS update है तो आपको भी इसी तरीके से सॉफ्टवेयर अपडेट के अंदर ये मैसेज मिल जाएगा। तो बस दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स आपको भी फॉलो करना है अगर आपको आपके iPhone को अपडेट करना है लेटेस्ट iOS पे। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.